हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? I hope आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। हमारे चैनल में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। I hope आपका दिन काफ़ी बढ़िया जा रहा होगा। तो आज हम बात करें DSSSB PGT mathematics के पेपर के बारे में। काफ़ी सारे अभ्यर्थियों का एक डाउट था कि DSSSB का किस तरीके से सिलेबस आता है, किस तरीके का पेपर आता है और एक्चुअल में क्या इसमें पूछा जाता है, किस लेवल के क्वेश्चन होते हैं इसमें, ये सब चीज़ें पूछी जा रही थी। तो इसमें सबसे आसान तरीका ये है कि आप प्रीवियस ईयर पेपर को जो है वो एक बार देख लो कि किस तरीके से पेपर आता है। तो उसमें आपको एक अ, मैं बोल सकता हूँ एक नोशन यानी एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ पेपर का लेवल क्या है, सेट किस तरीके से पेपर हो रहा है और क्या-क्या चीज़ें हैं। तो ये पूरी की पूरी श्रृंखला हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं जिसमें मैथमेटिक्स और इंग्लिश, हिस्ट्री, फिजिक्स, केमिस्ट्री जितने भी सारे के सारे सब्जेक्ट्स हैं, बायो हो या बायो, जितने भी सारे के सारे सब्जेक्ट्स हैं, इन सब के जो हैं प्रीवियस ईयर पेपर हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं। तो हम मैथमेटिक्स में आज जो स्टार्ट करें, मैथमेटिक्स के और भी प्रीवियस ईयर पेपर हम आपको देने वाले हैं। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं 2018 से। दो हज़ार एटी, अ, 2018 का ये पेपर है, 2018 का, और मैं आपको पूरा का पूरा दिखा रहा हूँ। टोटल क्वेश्चन जो होते हैं मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, ये पेपर है पूरा का पूरा। इसके ऊपर जो है मैं आपको मैथमेटिक्स का पार्ट दिखा रहा हूँ अभी। वैसे इसके ऊपर 100 क्वेश्चन है, 100 क्वेश्चन इसके ऊपर है, और सब्जेक्ट के जो स्पेसिफिक क्वेश्चन होते हैं वो 200 क्वेश्चन होते हैं। टोटल 300 क्वेश्चन होते हैं आपके पास में। पहला जो होता है वो जनरल पोर्शन होता है, दूसरा जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक है उसमें 200 क्वेश्चन आपके आते हैं, यानी 200 क्वेश्चन। हर क्वेश्चन जो होता है या हर जो पार्ट होता है वो 20-20 के सेट में डिवाइडेड होता है, यानी 20 क्वेश्चन एक पार्ट से, फिर 20 क्वेश्चन एक पार्ट से, ऐसे कर करके टोटल जो होते हैं वो 200 क्वेश्चन बनाते हैं, यानी 10 पार्ट बनाते हैं वो उसके। ठीक है, अब पहले पार्ट में जैसे आपको दिख रहा होगा सेट रिलेशन फंक्शन का ये पहला पार्ट हो गया। ठीक है, इसमें सारे के सारे क्वेश्चन जो होंगे 20 क्वेश्चन लगभग आएंगे जो सेट रिलेशन फंक्शन से रिलेटेड होंगे या इसके आसपास जितने भी टॉपिक होते हैं उससे रिलेटेड होंगे। ठीक है, तो जैसे इसमें, अ, मैं आपको दिखा देता हूँ, पहले तो ये पेपर है पूरा का पूरा और इसी में ही इसके आंसर्स भी लगे हुए हैं जैसे कि आपको दिख रहे हैं, क्योंकि ये ऑनलाइन है, है ना, तो ऑनलाइन बुकलेट है क्योंकि ये, अ, प्रीवियस ईयर की, अ, तो इसमें आंसर भी उन्होंने प्रोवाइड कर रखे हैं। ठीक है, तो 2018 का ये पेपर है। मैं पहले पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर आपको दिखा देता हूँ, क्या लेवल के क्वेश्चन है, इसमें क्या-क्या हैं चीज़ें, सारी की सारी पढ़ के दिखा रहा हूँ। आप अगर चाहो तो इसको साथ ही साथ सॉल्व भी कर सकते हो। तो क्वेश्चन किस तरीके का आया है, और ये बताने से पहले आपको ये भी बता दिया जाता है कि 200 तो क्वेश्चन है टोटल, है ना, जो आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक होंगे। क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है? जैसे kvs में नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, है ना, इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है या नहीं होती? तो बिल्कुल होती है। 200 जो ये क्वेश्चन होंगे ये और 100 जो क्वेश्चन होंगे वो, यानी 300 क्वेश्चन जो होंगे टोटल, ये टोटल क्वेश्चन होंगे, जिसमें 0.25 की यानी 1/4 की नेगेटिव मार्किंग है। इसका मतलब ये है कि अगर आपने 4 क्वेश्चन गलत करे तो आपका एक मार्क्स कट जाएगा, है ना, या अगर आपने मान लेते हैं एक क्वेश्चन गलत करा तो उसका 1/4 आपका कट जाएगा, 0.25 जिसको हम बोलते हैं। ठीक है, तो ये नेगेटिव मार्किंग को भी आपको ध्यान में रखना है कि हाँ पेपर इस तरीके का आ रहा है तो नेगेटिव मार्किंग पे भी थोड़ा सा सोच के चलना है। मेरिट की इसकी बात करूँ तो मैं इसकी कट ऑफ ज़्यादा जाती नहीं है क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी अच्छी खासी है और पेपर का लेवल अच्छा है। लेवल kvs के तरह हल्का लेवल नहीं है इसका, इसका लेवल ठीक ठाक लेवल का आता है पेपर।
तो इसकी जो कट ऑफ जाती है वो अराउंड 46% तक ही जा पाती है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं जा पाती। अगर मैं बात करूँ 127 थी 2018 के आसपास की कट ऑफ, अगर आपने देखी होगी तो 127 के आसपास थी वो, ठीक है। तो अराउंड 40-46% के आसपास इसकी कट ऑफ जाती है, जो कि निकालना थोड़ा सा टफ हो जाता है, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं हम आ, सबसे पहले क्वेश्चंस की। क्वेश्चन किस तरीके के आए हैं, तो पहले क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आया है रिलेशन और फंक्शन का। The relation between A set to B set, A set दे रखा है 2 3 4 5 एंड बी इज, ये रिलेशन जो है ये दे रखा है। तो इसमें आपसे पूछा गया कि इसमें चारों चार ऑप्शन दे रखे हैं कि ए इंटरसेक्शन बी बराबर बी होगा, ठीक है, और उसके बाद दे रखा है ए बड़ा है बी से, यानी ए जो है वो सुपर सेट है बी का, ए जो है वो सबसेट है बी का, या A union B is equals to A है। वैसे तो ये सेट थ्योरी का क्वेश्चन है, रिलेशन बोल दिया उन्होंने, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये ए जो है वो ऑब्वियस सी बात है, इसमें कम एलिमेंट है और इसमें ज़्यादा एलिमेंट है, है ना, और ये एलिमेंट इसी से लिए गए हैं, तो ये इसका सबसेट होगा। तो ये पहला क्वेश्चन का आंसर इसका ये हो गया। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन दे रखा है the number of subsets of the set A which contain even number of elements is, ठीक है। तो नंबर ऑफ सबसेट्स कैसे निकालते हैं आपको पता होगा, जो इवन नंबर ऑफ एलिमेंट्स के निकालते हैं वो होता है टू की पावर एन माइनस वन होता है इसका। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है if A and B are non empty set then A union B को अगर मैं ए इंटरसेक्शन बी से डिवाइड करता हूँ तो इसका क्या आएगा, ठीक है। तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, जिसमें पहला option A by B union B by A के इक्वल आएगा ये। नेक्स्ट आ जाता है आपका कंसीडर एन यू, यानी यूनिवर्सल सेट की कार्डिनलिटी जो है वो 80 है, N A is equal to forty है, यानी ए की कार्डिनलिटी 40 है, बी की कार्डिनलिटी जो है 55 है, ए इंटरसेक्शन बी की जो है वो 20 है। तो आपसे पूछा है ए, ये उसके बाद इन्होंने direct sum to B, A direct sum to B की कार्डिनलिटी आपसे पूछ ली गई है, ठीक है, कि कितनी होगी। तो इसका ऑप्शन नंबर ए 55 इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है A and B are two finite sets, then A union B and A intersection B are finite and A N A union B की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो ये होता है N A plus N B minus N A intersection B, ये सीधा सीधा फॉर्मूला है, ठीक है। उसने बोला ए और बी दो फाइनाइट सेट है, ए यूनियन बी भी फाइनाइट है, ए इंटरसेक्शन बी भी फाइनाइट है, तो ए यूनियन बी की कार्डिनलिटी क्या होगी। तो आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा N A union B is equals to होता है N A plus N B minus N A intersection B होता है ना। तो सेट थ्योरी में ये फॉर्मूला है, वो वाला हमने सीधा सीधा यूज कर लिया है। उसके बाद देखो ये क्वेश्चन आपको और दिख रहा है, the power set of A having four elements is, ठीक है। एक सेट है जिसमें चार एलिमेंट है, तो इसके पावर सेट में कितने एलिमेंट होंगे, तो पावर सेट में एलिमेंट निकालने का फॉर्मूला क्या होता था, P of A is equals to होता था टू की पावर फोर, यानी सिक्सटीन इसका आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट आपको बोल रखा है let U be the universal set, U में जो है वो एक से लेकर नौ तक सारे नंबर हैं, ए में जो है वन टू फाइव सिक्स है, बी में है टू फाइव सेवन, सी में है ये। तो B direct sum C upon A, इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो इसकी होगी थ्री कॉमा नाइन, ठीक है। नेक्स्ट आपको बोल रखा है कि the formula A by B is equal to A intersection B complement, यानी ए बाय बी को अगर आपको पता हो तो इसको बी कॉम्प्लीमेंट भी बोलते हैं, है ना। तो A intersection B complement represents the difference operation in terms of the operation of intersection and complement. The then the formula uh, for the union A union B in terms of the operation of intersection and complement is, ठीक है। तो क्या होगा, तो वो होता है A complement intersection B complement का होल कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। ये कैसे करते हैं, बड़ा आसान सा तरीका होता है इसको, ठीक है। <clears throat> सेट थ्योरी में आपको ये पूरा का पूरा करवा दिया जाएगा इसी में ना आपको। नेक्स्ट आपको दे रखा है लेट, इसको मान लेते हैं एक पी मान लेते हैं हमारे से, ठीक है। P A be a power set of A, A दे रखा है एक से लेके पाँच तक number, then the number of distinct elements of the sub collection P A of P A where each element of that sub collection consist of one and two other elements of A is. तो ये कितने सब कलेक्शन होंगे, तो ये आपसे पूछा गया है, इसका ऑप्शन नंबर बी यानी छः इसका करेक्ट आंसर दे रखा है इन्होंने। नेक्स्ट आपको बोल रखा है consider N U is equals to twenty, N A is equals to twelve, N B is equals to nine, A intersection B is equals to four दे रखा है, तो एन ए बाई बी की वैल्यू क्या होगी ये आपसे पूछ रखा है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है वो एट इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है let R be a relation on a set A is equals to two three four six defined as x divides y, ठीक है, एक्स डिवाइड्स वाई एक रिलेशन है, then the set of ordered pairs of the form is. तो सबसे पहले तो आपको ये देखना चाहिए टू टू को डिवाइड कर लेता है, टू फोर को कर लेता है, टू फाइव टू सिक्स को कर लेता है, ठीक है। फिर थ्री किस किस को डिवाइड कर सकता है, थ्री थ्री को कर सकता है, थ्री सिक्स को कर सकता है। तो इन्होंने क्या कर लिया, ऑर्डर पेयर बनाना है, फोर फोर को कर सकता है, सिक्स सिक्स को कर सकता है, ये जो होगा इसका ऑर्डर पेयर हो जाएगा। तो ये जो रिलेशन को सेटिस्फाई करने वाला बनता है, यानी उसने बोला इस रिलेशन की रोस्टर फॉर्म बताओ, सीधा सा मतलब ये है। तो रोस्टर फॉर्म क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी इसकी, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं, the possible number of relation from a set A to a set B is, इसमें कितने पॉसिबल नंबर ऑफ रिलेशन बन सकते हैं। तो पॉसिबल नंबर ऑफ रिलेशन का अगर आपको फॉर्मूला पता हो तो आप सीधा सीधा इसको आराम से सिक्सटी फोर इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि अगर आपको पता हो नंबर ऑफ रिलेशन क्या होता है, टू की पावर एम एन होता है, एम होता है इसमें कितनी कार्डिनलिटी यानी इसमें कितने एलिमेंट है, और एन इसमें इतने कितने एलिमेंट है। तो टू की पावर इसमें के पहले वाले में तीन है, दूसरे वाले में दो है, तो टू की पावर सिक्स, दो की पावर छः हो गया सिक्सटी फोर, इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से इन्होंने निकाला है। नेक्स्ट आपको दे रखा है A Z by zero, A is equal to Z by zero denote the set of all non zero integers, यानी इसको जेड माइनस जीरो ऐसे भी पढ़ते हैं हम कभी कभार ना, ठीक है, जेड बाय जीरो होगा, ठीक है। लेट इक्विवेलेंट एक ये सिंबल दे रखा है, ठीक है, be the relation On A cross A defined by A is A B is equivalent to C D if A B is equals to C D या A B is related to C D, ठीक है, if A B is equals to A D is equals to B C then relation is, वो रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्सिव होगा, सिमेट्रिक होगा या ट्रांजिटिव होगा। मैं थोड़ा सा पहले पढ़ के सम, समझा देता हूँ कि क्या है ये। इन्होंने लैंग्वेज में ना गड़बड़ी कर रखी है थोड़ी सी ना, पढ़ने में अजीब सा लग रहा है। उसने बोला ए कोई सेट है, सेट ऑफ इंटीजर है, उसमें ज़ीरो नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद उसने बोल रखा है कि कोई रिलेशन है, सपोज करो आर, ये इतना अजीब सा इन्होंने सिंबल दे रखा है, इसको आर मान लो। आर एक रिलेशन दे रखा है, ए क्रॉस ए में रिलेशन है भैया, वो आर जो है, ठीक है, आर जो रिलेशन जो फॉलो हो रहा है वो किसमें हो रहा है, ए क्रॉस ए में। और इस तरीके से हो रखा है कि अगर मैंने दो एलिमेंट उठाए ए बी और सी डी, ठीक है, वो आर को बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है, अगर वो आर को बिलोंग कर रहे हैं यानी इस रिलेशन का पार्ट है, तो इस तरीके से है कि ए डी और बी सी बराबर हो जाएंगे, ठीक है, यानी ए, ये इसकी पोजीशन ए डी बराबर हो जाएगा बी सी के, ये कहने का मतलब ये है। अब उसने बोला कि ये रिलेशन जो है क्या ये रिफ्लेक्सिव होगा, सिमेट्रिक होगा या ट्रांजिटिव होगा। रिफ्लेक्सिव के लिए दोनों ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा किसके, बी स्क्वायर के, ठीक है, सीधा सीधा। तो रिफ्लेक्सिव रिलेशन होगा या सिमेट्रिक भी होगा, ट्रांजिटिव भी होगा, तीनों मिला के अगर ये हो जाता है तो इसको बोलते हैं हम इक्विवेलेंस रिलेशन। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है let R be a relation from a set A to a set B and defined by, ये आर पूरा का पूरा रिलेशन उसने डिफाइन कर रखा है। तो उसने बोला इसके डोमेन और रेंज बता दो। डोमेन होता है सारे पहले एलिमेंट्स का सेट, तो पहले एलिमेंट में क्या दिख रहा है, वन दिख रहा है, थ्री दिख रहा है और फोर दिख रहा है, ठीक है। रेंज जो होती है वो होती है सेट ऑफ सेकंड एलिमेंट, मतलब मैप्ड एलिमेंट का, है ना। तो यू है, वी है और एक्स है और बस इतना ही है, यू वी और एक्स है। तो ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आ गया डोमेन वन थ्री फोर, जो पहले सेट में, जो पहले एलिमेंट का जो सेट होता है रिलेशन में, उसको हम बोलते हैं डोमेन। जो सेकंड एलिमेंट्स का सेट होता है या सारे के सारे जो मैप्ड एलिमेंट का सेट होता है उसको हम बोलते हैं रेंज, ठीक है। कोडोमेन जो होता है वो होता है set of all the second elements, ठीक है, तीनों में फ़र्क होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो ज़रा, नेक्स्ट आपको बोल रखा है let R be a relation, R एक रिलेशन दे रखा है एंड एस भी एक रिलेशन दे रखा है और बोल रखा है सेट ए में एक रिलेशन है ये दोनों के दोनों। तो ये बताओ S O R, the composition S O R of R and S is, तो एस को आर के साथ में अगर मैं कंपोज करूँगा तो क्या आएगा, ठीक है। कंपोज करके जो आंसर मिलेगा आपको, जैसे वन वन है, ठीक है, फिर वन से स्टार्ट होने वाला वन थ्री है, तो इसको उठाओ इसको उठाओ, ठीक है, तो वन थ्री इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा, तो वो इसके अंदर मिल रहा है। दूसरा देख लो, दूसरा आपको दे रखा है वन वन, है ना, वन फोर तो वन और फोर वो किसके अंदर मिल रहा है, तो वो भी इसी के अंदर मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद वन के बाद में वन टू आ जाते हैं, वन टू, टू से स्टार्ट होने वाला टू थ्री, तो वन थ्री देखो ये मिल गया है ना। One two two three one three देख लो, वन थ्री, थ्री से स्टार्ट होने वाला थ्री वन, तो वन वन देखो इसके अंदर है। तो ऐसे कर करके आपको सारे के सारे निकालने, तो ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये सब कैसे कर रहा हूँ, ये सब के लिए आपको मैं पूरा का पूरा जो है एक कोर्स हम स्टार्ट कर देंगे, फिक्र ना करिए। ये सब आप भी आराम से कर लोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कंपोजिशन कैसे करते हैं, रिलेशन कैसे निकालते हैं, सारी की सारी चीज़ें बड़ी आसान है, ये बहुत आसानी से आप इसको कर लोगे, ठीक है। आपको बोल रखा है इफ़ ए हैज़, ए कोई सेट है, हैज़ एम एलिमेंट्स, बी जो है वो उसमें एन एलिमेंट्स है, then the possible number of distinct function, possible function कितने बन सकते हैं, तो वो होता है कोडोमेन की पावर। याद रखना नंबर ऑफ फंक्शन का एक फॉर्मूला होता है, कोडोमेन की पावर जो होता है वो डोमेन होता है, कार्डिनैलिटी, यानी कोडोमेन की कार्डिनैलिटी को डोमेन की कार्डिनैलिटी से अगर आप क्या कर दो, पावर में पहुंचा दो, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा टोटल नंबर ऑफ रिलेशन। तो अगर मैं पूछूंगा कोडोमेन में कितना एलिमेंट है तो आप बोलोगे एन, डोमेन में कितना एलिमेंट है तो वो एम, तो एन की पावर एम जो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका क्या हो जाएगा करेक्ट, यानी लास्ट ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट आपको बोल रखा है कि let A is equals to one two three दे रखा है, एक सेट है, function f from A to A is defined by f one is equals to two, f two is equals to one, f three is equals to one. तो आपसे पूछा इसकी इनवर्स इमेज क्या होगी, इसका मतलब समझ रहे हो आप कि एक फंक्शन है ये वन टू थ्री, ठीक है, वन टू थ्री यहाँ पे लिखा हुआ है, वन की इमेज जो आ रही है वो टू आ रही है, टू की जो आ रही है वो वन आ रही है, थ्री की जो आ रही है वो थ्री आ रही है। आपसे पूछ रहा है इसकी इनवर्स इमेज क्या होगी, तो टू की क्या हो जाएगी वन, ठीक है, उसके बाद वन की क्या हो जाएगी टू, थ्री की क्या हो जाएगी थ्री, तो टू की वन, वन की टू, थ्री की थ्री, ये इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ गया, ठीक है, वन की टू हो गई, टू की वन हो गई, थ्री की थ्री हो गई, ठीक है, ये इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट, अब आपको समझ में आ रहा है ये क्वेश्चन किस तरीके से चल रहे हैं, बीस क्वेश्चन वो इस तरीके से देंगे, ठीक है। आपको बोल रखा है when N A is equals to three, N B is equals to five, then the number of injection function, injective function यानी one one function from A to B कितने होंगे, तो इसका फॉर्मूला होता है एन पी एम, ठीक है, याद रखना एन पी एम होता है यानी परम्यूटेशन की हेल्प से इसको हम सॉल्व करते हैं। तो इसका जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा सिक्सटी, ठीक है। नेक्स्ट आपको दे रखा है if f is a function satisfying two f x minus three f one by x is equals to x square for any non zero values value of x, then the value of f two is equal to, f two की वैल्यू क्या होगी, तो वो होगी माइनस सेवन अपॉन फोर, ठीक है। नेक्स्ट देखो यूजिंग मैथमेटिकल इंडक्शन ये रिजल्ट बनता है, ठीक है। तो आपसे बोल रहे हैं कि इसमें से कौन सा वैल्यू ऐसी होगी कि जो इस जो इस चीज़ को या इस सीरीज़ को सेटिस्फाई करेगी। तो इसको करने का बड़ा आसान सा तरीका होता है, आप या तो इसको पूरा का पूरा मैथमेटिकल इंडक्शन से सॉल्व करो। दूसरा तरीका ये होता है एन की वैल्यू ना यहाँ पे डाल के देख लो, एन की वैल्यू आप क्या करो पहले वन डालो, वन डालोगे तो देखो ज़रा डालना ज़रा, वन आएगा, three into one three plus one है ना, थ्री प्लस वन अपॉन में कितना टू, तो इसको ज़रा सॉल्व करो, सॉल्व करोगे तो आपको फोर अपॉन टू यानी टू आ जाएगा। ये पहला वाला नंबर, यानी इसका मतलब ये है पहली पोजीशन पे जो नंबर था वो वन डाल के आया, क्या डाल के आया, वन, तो कितना आया, टू, तो टू इस पे आ गया। ऐसे ही आप किसी और पे करोगे, ठीक है, जिस जिस पे आप करोगे, मतलब अगर आप टू डालोगे तो फाइव आएगा, थ्री डालोगे तो एट आएगा, तो इस पे पूरा का, जिस पे पूरा का पूरा सेटिस्फाई हो रहा है वो इसका आंसर हो जाता है। यानी आप वैल्यू डाल के ऑप्शन से कर सकते हो इसको, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये पूरे के पूरे बीस क्वेश्चन खत्म होने के बाद में अब देखो सेकंड पार्ट जो आ जाता है, इसमें बीस क्वेश्चन दोबारा से दे देते हैं वो, ठीक है। तो पहला जो है इसमें मैथमेटिकल इंडक्शन से स्टार्ट कर रखा है उन्होंने दोबारा से क्वेश्चन, वैल्यू पुट करके ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। और अगर आपको वैल्यू भी पुट नहीं करनी है, डायरेक्ट फॉर्मूला होता है भाई, one cube plus two cube plus three cube, sum of cube of n natural numbers बोलते हैं हम इसको, ठीक है। ये होता है n n plus one upon two का होल स्क्वायर होता है, ठीक है। तो इसको होल स्क्वायर को खोलेंगे तो यही वाला आंसर बन जाएगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट आपको दे रखा है how many integer solution are there for the equation x plus y plus z is equal to fifteen where x is greater than equal to zero, y is greater than equal to zero, z is greater than equal to zero. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो एक सौ छत्तीस solution टोटल आ सकते हैं इसके, ठीक है। उसके बाद बोल रखा है the number of words that can be formed by using the letter of the word mathematics that starts as well as end with T, ठीक है। तो स्टार्ट भी टी से होना चाहिए और एंड भी कितना होना चाहिए, टी से। तो कॉम्बिनेशन परम्यूटेशन का क्वेश्चन है, सॉरी ये परम्यूटेशन का क्वेश्चन है, आपको नीचे ये देखना पड़ेगा कितने बच रहे। बॉक्स मेथड का यूज़ करके आप फिक्स पोजीशन का जो फिक्स पोजीशन का यूज़ करके आप इसको निकालोगे, तो जब इसको निकालोगे तो ये निकलेगा नाइन ज़ीरो सेवन टू ज़ीरो, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर निकलेगा। उसके बाद बोल रखा है एक और परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से एक क्वेश्चन दे रखा है, बोला गया है कि number of ways of choosing m objects out of three m plus one objects which are of which are m are identical and two m plus one are distinct is. तो ऐसे कितनी वेज से आप चूज़ कर सकते हो, टू की पावर टू एम से आप चूज़ कर सकते हो। फिर आपको बोला गया है the number of positive integer not exceeding one thousand which are divisible by seven और इलेवन, सेवन से भी और इलेवन से भी, ठीक है। डिविजिबल ऐसे कितने हैं जो हज़ार से बड़े नहीं हैं, ठीक है, तो ये होंगे दो सौ बीस इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आ जाता है in how many ways can twelve balloons be distributed at a birthday party of ten children, ठीक है। दस बारह बलून को दस चिल्ड्रन में क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है। इसको निकालने के कितने तरीके होंगे वो आपसे ये पूछ रहे हैं, फिफ्टी फाइव वेज इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the number of odd three digit positive integer that have no repeated digits is three twenty होगा वो, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका correct answer. The number of permutation that can be made out of the word computer, ठीक है, कंप्यूटर से कितने परम्यूटेशन बनाए जा सकते हैं, चालीस हज़ार तीन सौ बीस इसका करेक्ट आंसर होगा। The number of ways to distribute twenty identical ball balls in four different boxes such that no box remain empty is nine sixty nine इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है in how many ways can seven gentleman and seven ladies sit down on a round table, no two ladies being together, ठीक है। तो six factorial into seven factorial इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर्कुलर परम्यूटेशन से आपको इसको करना था, ठीक है, उससे आप करोगे जिसमें दो जो है सिटिंग आप साथ में नहीं बैठाओगे। How do we express one plus two iota whole cube upon one plus iota one minus two minus iota in the form of complex number a plus iota b. तो ये इसका हो जाएगा, जब इसका आपको सॉल्व करोगे पूरा का पूरा तो मिलेगा minus seven upon two plus iota one by two, इसका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है इसका प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट बता दो, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन नंबर सी जीरो इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर आपको बोला है इस कॉम्प्लेक्स नंबर की पोलर फॉर्म क्या होगी, टू प्लस आइटा का whole square upon three minus iota, इसकी पोलर फॉर्म क्या होगी। तो पोलर फॉर्म आपसे पूछी गई है, इसकी पोलर फॉर्म जो हो जाएगी ये हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, यानी one by two cos pi by two plus iota sine pi by two क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है इसका मॉड्यूलस बता दीजिए, तो इसका मॉड्यूलस होगा two sine alpha by two, ठीक है। फिर देखिए, फिर आपको बोल रखा है कि the rectangular form of ten, और इसके बाद ये इन्होंने मिसप्रिंट कर रखा है शायद, ठीक है, इसकी क्या होगी, तो इसका option number A five root three minus five iota इसका आंसर दे रखा है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। उसके बाद आपको बोल रखा है if one minus iota upon one plus iota whole raise to power n is equal to one दे रखा है, तो स्मॉलेस्ट एन की वैल्यू क्या होगी जिसके लिए ये वन आ जाएगा। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, फोर होगा। इसको क्या करो आप रैशनलाइज करना, रैशनलाइज यानी one minus iota upon one plus iota है, तो वन माइनस आइटा से ऊपर नीचे क्या कर देना, मल्टीप्लाई डिवाइड कर देना, वन माइनस आइटा का होल स्क्वायर हो जाएगा, नीचे टू बन जाएगा। जैसे ये बनेगा इसका होल स्क्वायर ओपन करना, तो ये टू आइटा अपॉन टू आएगा, ठीक है, I think minus का या प्लस का आएगा, सॉल्व करना, उसमें एन की वैल्यू चार आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखना, उसके बाद बोल रखा है in an Argand diagram one vertex of an equilateral triangle is one plus iota root three and assume that the origin is the circumcenter of the triangle, then the complex number represented by other vertices are, तो ये होंगे माइनस टू और one minus iota root three, ठीक है। नेक्स्ट देखो, आपको बोल रखा है if the sum and product of any two distinct complex numbers are four and and eight respectively then the number are, ठीक है। तो बस कुछ नहीं करना, इसको आपने ऐड करके और सब मल्टीप्लाई करके देख लो, ऐड करके फोर किस किस को आ रहा है, तो इसको आ रहा है, ठीक है। वैसे तो फोर तो सबको ही ऐड करके आ रहा है, मल्टीप्लाई करके देख लेना एट किसको आ रहा है, ठीक है, जिसका आ रहा है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आपको बोल रखा है if argument of two plus two z plus two iota is equal to pi by four, argument of z minus two iota जो है वो थ्री पाई बाई फोर है, तो वैल्यू ऑफ जेड क्या होगी, तो ये होगी टू, ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर कॉम्प्लेक्स नंबर से ये क्वेश्चन दे रखा है, बोला if omega is a cube root of unity then the value of one minus omega की पावर सिक्स क्या होगी, तो वो होती है माइनस ट्वेंटी सेवन। नेक्स्ट देखो ये पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स का और इन्होंने ये वाला पार्ट खत्म कर दिया। अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, जो नेक्स्ट बीस क्वेश्चन है वो है इनइक्वालिटी और बाकी चीज़ों से जुड़े हुए। तो अभी क्या क्या हुआ इसमें, अभी हुआ है आपका देखो permutation combination, set theory, relation function, ठीक है। उसके बाद आपका जो है कॉम्प्लेक्स नंबर हुआ है, ठीक है, मैथमेटिकल इंडक्शन हो गया। अब आ जाते हैं इनइक्वालिटी पे। ये इनइक्वालिटी का आपसे पूछा है कि एक्स की वैल्यू बता दो, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू जो है माइनस दस से चार के बीच में लाई कर रही है। उसके बाद बोला है पॉसिबल solution सेट पूछा है इसका, तो mod x plus one plus mod x greater than three है, तो पॉसिबल solution सेट जो हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू यूनियन वन से इन्फिनिटी, ठीक है। ध्यान रहे ये जो आंसर शीट होती है, जो रिस्पॉन्स शीट होती है, मैं उससे बता रहा हूँ आपको सारे के सारे आंसर। अभी कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जिसको सॉल्व नहीं करा है, है ना, तो उसको अगर आपको कहीं पे भी क्वेश्चन में मान लेते हैं आपको लगता है कि ये आंसर गलत हो रहा है, आप कमेंट में लिख के बताइए, कोई बात नहीं, मैं उसका solution प्रोवाइड करवाने का आपको पूरा का पूरा ट्राई करूँगा कि टाइमली आपको solution उसका मिल जाए, ठीक है। कहीं पे भी अगर आपको डाउट लगता है तो आपको बोलते हैं which is true with regard to system of inequality, कहाँ से कहाँ तक इसका solution होगा हो, होगा तो तो इसका कोई solution नहीं होगा, एक्स की वैल्यू कहीं लाई नहीं कर पाएगी, ठीक है, क्योंकि वो इनइक्वालिटी पे सेटिस्फाई नहीं हो पा रही है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अच्छा आ जाता है, कॉशी स्वार्ट्स इनइक्वालिटी के ऊपर कुछ क्वेश्चन पूछा जाता है। बोला जाता है कि a cube plus b cube plus c cube की वैल्यू क्या होगी अगर a b c greater than zero है और a plus b plus c जो है वो इक्वल टू थ्री है। तो a plus b plus c three दे रखा है, a cube plus b cube plus c cube की वैल्यू पूछिए तो ये ग्रेटर देन और इक्वल टू थ्री आएगी। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आपसे बोल रखा है solution ऑफ पॉलिनोमियल, इसको वेवी कर्व मेथड से आप कर सकते हो। इसका जो होगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। वैसे बड़ा ही ईजी सा solution है, इसमें लेस देन इक्वल टू का साइन है, ठीक है, और लेस देन इक्वल टू का साइन है तो इसका मतलब ये है इसमें क्लोज इंटरवल लगेगा, और क्लोज इंटरवल एक ही ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सी आप उसका करके भी आ सकते हो अगर आपके पास में ज़्यादा टाइम ना हो तो, ठीक है। नेक्स्ट आपको बोल रखा है एक बाइनोमियल एक्सपेंशन है, भाई ये दे रखा है बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन, ठीक है। इसकी सिक्स टर्म जो है ना वो फाइव सिक्स डबल जीरो, इसको करने में ना ज़्यादातर स्टूडेंट छोड़ के आएंगे, छोड़ने वाला क्वेश्चन होता है ना, देखकर छोड़ के आते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन आसान है, मैं आपको करके बताऊंगा कैसे होता है ये, ठीक है। तो फाइव सिक्स डबल जीरो जो है वो इसकी क्या है, सिक्स टर्म है, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, तो एक्स की वैल्यू दस है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट देखो ज़रा, बोल रखा है the number of rational and irrational terms in the binomial expansion of, इसमें रैशनल और इरेशनल टर्म्स कितनी होंगी, ठीक है। तो आपसे पहले जो है वो रैशनल लिख रखी है, बाद में क्या है इरेशनल लिख रखी है, तो रैशनल है चार, इरेशनल है नाइन्टी सेवन, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है the sum of the last twenty coefficients of in the binomial expansion of, ये बताओ लास्ट के ट्वेंटी कॉफिशिएंट का सम बताना है भाई आपको, और असेंडिंग ऑर्डर में अगर हम एक्सपेंड करें पावर को, है ना, तो भाई ये टू की पावर थर्टी एट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो आपको बोल रखा है व्हेन टू की power two thousand is divisible by seventeen the remainder is, तो रिमाइंडर कितना होगा, ठीक है। इसको चाहो तो आप रिमाइंडर थ्योरम से भी कर सकते हो, और रिमाइंडर थ्योरम से नहीं करना तो मतलब इसको ना टू की पावर ऐसे तोड़ दो, टू की पावर फोर और उसकी पावर जितना भी चार से ये डिवाइड करके जो भी बनेगा तो सोलह अपॉन सत्रह बनाना, और इसमें रिमाइंडर थ्योरम लगा के उसके बाद इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। आपको याद होगा कॉशी और आइलर ने बहुत सारी इनइक्वालिटी दी है, ठीक है, फिर तो उसका हम यूज़ करके निकाल पाएंगे इसको। नेक्स्ट आपको दे रखा है the largest term in the expansion of, इस एक्सपेंशन में सबसे बड़ी टर्म क्या होगी अगर एक्स की वैल्यू जो है वन बाई फाइव रख दें तो सिक्स टर्म जो होगी वो सबसे लार्जेस्ट होगी इसकी। ऑप्शन नंबर सी क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है if A is sufficiently large when compared with B तो के की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, तो थ्री बाई फोर इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आपको दे रखा है suppose that A B C are in A P, A square B square C square are in G P, A जो है बी से छोटा है, बी जो है वो सी से छोटा है, A plus B plus C बराबर थ्री बाई टू है, तो ए की वैल्यू कितनी होगी भाई। ये अच्छा क्वेश्चन पूछ रखा है और क्वेश्चन में इसका जो आंसर होगा वो होगा one by two, one minus root two इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट ये एक ए पी दिख रही है आपको, देखने से पता लग रहा है, कैसे पता लग गया मेरे को देखने से, देखो ये रूट टू है, ये टू रूट टू है, है ना, ये थ्री रूट टू है, अंडर रूट अट्ठारह जो है, ठीक है। उसके बाद क्या है बत्तीस है, बत्तीस को बोलते हैं चार रूट दो, यानी सोलह दूनी बत्तीस होता है। तो ये एक ए पी बन गया, ए पी बन गया। आपसे पूछा है कि इसका टर्म बता दो, ठीक है, इसका चौबीस टर्म्स का जो है सम बता दो, तो ये होगा थ्री हंड्रेड रूट टू, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है the series whose nth term is of the form is convergent होगी, ऑसिलेटरी होगी, डाइवर्जेंट होगी या कंडीशनली कन्वर्जेंट होगी, ये आपसे पूछ लिया गया है, तो कन्वर्जेंट इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको देख लेते हैं, मतलब करना क्या था इसमें से एन क्यूब कॉमन लेके करोगे आप, ठीक है, जब इसको सॉल्व करोगे तो। नेक्स्ट आपको दे रखा है लॉग बेस रूट फाइव दे रखा है एक्स, फिर आपको दे रखा है ये पूरा का पूरा एक पूरा का पूरा एक्सपेंशन की जो वैल्यू है up to seven terms thirty five है। उसके बाद बोल रखा है एक्स की वैल्यू बताओ, तो एक्स की वैल्यू है इसमें सेवेंटी फाइव, ठीक है, सेवेंटी फाइव आपको दे रखा है इसका आंसर। नेक्स्ट आपको दे रखा है अगर A one and A two, ये उसका क्या बोलते हैं एन सी ई आर टी का क्वेश्चन की तरह ही है ये, एन सी ई आर टी में और आर एस अग्रवाल में आपको सेम क्वेश्चन मिलेगा ये वाला ना। आपको बोल रखा है ए वन और ए टू जो है वो दो अर्थमेटिक मीन है, जी वन और जी टू दो ज्योमेट्रिक मीन है, और मान लेते हैं कोई दो पॉजिटिव नंबर्स के लिए हैं ये, ए और बी के लिए अर्थमेटिक मीन और ज्योमेट्रिक मीन है, तो ये बताओ A one plus A two upon G one into G two की वैल्यू कितनी होती है, तो वो होती है A plus B upon A B, ठीक है, ये सीधा सीधा सा इसका आंसर होता है, A plus B upon A B इसका क्या हो जाता है आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है सम ऑफ सीरीज कितना होगा, तो ये आपको ना अगर आप थोड़ा सा उसका C S S I, C S I R की अरिहंत वगैरह की अगर आप बुक पढ़ते हो तो अरिहंत की बुक में ये पहला या दूसरा क्वेश्चन आपको मिलेगा, सेम क्वेश्चन है बिल्कुल, है ना। आपसे पूछ रखा है कि इस सीरीज़ का सम क्या होगा, तो इसका सम जो होगा वो होगा थ्री ई, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है इस सीरीज़ का सम क्या होगा, तो सीरीज़ का सम आपसे पूछ लिया है cos x plus one by three cos cube x plus one by five cos five x plus dot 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 infinity, तो इसका सम होगा log cot x upon two, इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है इस सीरीज़ का सम क्या होगा, तो इसमें अच्छे क्वेश्चन आते हैं सीक्वेंस एंड सीरीज़ के, अगर आप देख पा रहे हो तो अब तक बढ़िया क्वेश्चन है सारे के सारे, ठीक है, हल्के क्वेश्चन नहीं है, ठीक ठाक क्वेश्चन आते हैं इसमें। तो लॉग थ्री बाई टू इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, मतलब जिसमें दिमाग लगाना चाहिए। This series Converges in, ये सीरीज कहाँ से कहाँ तक कन्वर्ज करती है, तो माइनस वन से वन के बीच में कन्वर्ज करती है। माइनस वन पे ओपन इंटरवल, वन पे क्लोज इंटरवल, ठीक है। खत्म हो गए बाइनोमियल के क्वेश्चन। बाइनोमियल के क्वेश्चन और क्या बोलते हैं सीक्वेंस एंड सीरीज के क्वेश्चन। अब इसमें इसके बाद आ जाते हैं बीस क्वेश्चन आगे के और लास्ट के बीस क्वेश्चन और बचे हैं, खत्म हो गया। अब आपको बोल रखा है सी और डी जो है वो दो इंटीजर हैं, ठीक है, और इस तरीके से C is equals to D Q plus R, remainder theorem को फॉलो कर रहे हैं, तो C R is equals to क्या होगा, डी आर के होगा, ये याद रखना। नेक्स्ट दे रखा है the greatest common divisor of three integers one zero five one forty और थ्री फिफ्टी इज. सबसे पहले आपसे पूछा है ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर क्या होगा, ठीक है। ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर निकालने के लिए आपको क्या करना है, थर्टी फाइव इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको खाली जी सी डी निकालना है। जी सी डी का पता है ना आपको क्या बोलते हैं हम, जी सी डी को एच सी एफ बोलते हैं, है ना। एच सी एफ निकालना है आपको, एच सी एफ इन तीनों का एच सी एफ निकाल लो, थर्टी फाइव आ जाएगा, आपका आंसर खत्म हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देख लो, नेक्स्ट आपको बोल रखा है what is the maximum number of division used by the Euclidean algorithm to find the greatest common divisor of two positive integers two fifty two and one ninety eight. तो चार बार आप करोगे आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। अब आपसे पूछ रहा है कि इसका ना प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा, ठीक है। Prime factorization seven into twenty nine into two one one, ये भाई शेयर कैलकुलेशन है, उसके अलावा कुछ नहीं है। आपको खाली प्राइम फैक्टराइजेशन करना है, पहले सात से करना है, फिर उनतीस से करना है, ठीक है। इक्कीस से मत करना, पहले उनतीस से कर लेना, क्योंकि सबसे लास्ट ऑप्शन वही अलग दिख रहा है। तो जैसे ही उनतीस से करोगे, अगर ये पूरा का पूरा डिवाइड हो रहा है तो भाई ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है every prime divisor of the format number is of the form, ठीक है। तो ये होता है टू की power n plus two k plus one की फॉर्म में होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपको दे रखा है solution ऑफ लीनियर कॉन्ग्रुएंस, ठीक है, seven x mod is seven x twenty two mod thirty one is, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है the sum of positive integers divisor integer divisor of two hundred, the number, okay, the number of positive integers divisor of two hundred respectively are, ठीक है। तो ये four sixty five comma twelve इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है the number of real values of x satisfying the equation, ठीक है, कितनी वैल्यूज सेटिस्फाई करेंगी, तो ये हो गया तीन वैल्यूज, इसको क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है the number of real solution of the equation, कितने होंगे, एक ही रियल सॉल्यूशन होगा, बाकी नहीं होंगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। फिर आपको बोल रखा है the number of real solution of the equation, इसके भी एक ही होगा, ठीक है। फिर आपको बोल रखा है let a and b are the roots of the equation, ये क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन है, and x square plus p x plus one is equals to zero and c and d be the roots of the equation x square plus q x plus one is equals to zero, then the value of a minus c, b minus c, a plus d, b plus d क्या होगी, तो ये होती है P square plus C Q square या माइनस माइनस में पी स्क्वायर है, ठीक है। तो Q square minus P square बोल दो या minus P square plus Q square बोल दो, इसका ये आंसर होगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है if A B and C be the real number such that a b are distinct, a and b are distinct, then the roots of the equation 2a minus b x square minus 11a plus b plus c x minus 3a minus b is equals to 0 are real और अनइक्वल होंगे, रियल और डिस्टिंक्ट होंगे ये, ठीक है। रूट्स का नेचर पूछा है आपसे, b square minus four A C का यूज़ करके आपको निकालना पड़ेगा इसको, ठीक है। नेक्स्ट आपको देखो, if a b and c are real number then both the roots of the equations are real, option number A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वाले पे आ जाते हैं, आपको मैं पूरा का पूरा पेपर दिखा रहा हूँ तो इसका ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो आपको क्वेश्चन दे रखा है दोबारा से रियल रूट्स की कंडीशन पे दे रखा है, आपसे पूछा है कि नंबर ऑफ रियल रूट्स बताओ, तो चार इसके होंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो ज़रा, आपको फिर दोबारा से आपको क्या है, एक क्वाड्रेटिक का ही क्वेश्चन दे रखा है। आप ये बोलोगे ये क्वाड्रेटिक का कैसे है, ठीक है, ये क्वाड्रेटिक का कैसे क्वेश्चन है, तो क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन ये ऐसे है कि भाई इसको ना पूरा का पूरा रूट हटा के आपको ट्वेल्व प्लस एक्स लिखना पड़ेगा, ठीक है, इक्वल टू एक्स, और इसको जैसे ही आप पूरा का पूरा सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा x square plus x square is equal to twelve plus x हो जाएगा। इसको इधर लेके जाना, आपका पूरा का पूरा सॉल्व करके आंसर आ जाएगा फोर और थ्री इसके आंसर आएंगे, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। प्लस माइनस पे आंसर आएंगे इसलिए, ठीक है। तो नेक्स्ट आपको दे रखा है what is the quadratic equation x square minus seven x plus k is equal to zero and x square minus eleven x plus two k is equal to zero have common roots, when the quadratic equation have common roots then the value of k is, तो जीरो कॉमा ट्वेल्व इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। के की वैल्यू जीरो और ट्वेल्व होगी। आपको बोल रखा है when a plus b plus c is equal to zero then the quadratic equation has at least one root in zero comma one, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आपको डिटर्मिनेंट का क्वेश्चन दे रखा है a square plus b square plus c square is equal to zero होगा, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू होगी चार भाई, के की वैल्यू पूछी आपसे, ठीक है, के की वैल्यू चार होगी। नेक्स्ट आपको फिर दोबारा से क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन दे रखा है, लेकिन वो डिटर्मिनेंट में दे दिया भाई, अब आपसे पूछा है कि इसकी वैल्यू क्या होगी, तो क्वाड्रेटिक का नहीं है क्यूबिक का है, मतलब पॉलिनोमियल का क्वेश्चन ही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर जीरो होगा भाई, इसका पूरा का पूरा आंसर। लास्ट के बीस क्वेश्चन बचे हैं भाई, लगता है अभी तक आप में जान बची है, अगर आप यहाँ तक आ चुके हो तो बहुत बधाइयाँ हों आपको, ठीक है। बता देते हैं ये भी लास्ट के जो बीस क्वेश्चन है सीधा सीधा दिखा देता हूँ मैं आपको, ये है, है ना, ज़्यादा आपका टाइम नहीं ख़राब करेंगे, ठीक है। ये हैं आपके बीस क्वेश्चन लास्ट के, और जिसमें आपको सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो आपको दे रखा है ट्रिग्नोमेट्री में आ, आ, किसको मिक्स करके, आ, मतलब प्रॉपर्टीज ऑफ ट्राइंगल में हमारे डिटर्मिनेंट मिक्स करके दे रखा है, इसकी वैल्यू पूछी है आपसे, इसका आंसर होगा जीरो। नेक्स्ट आपको दे रखा है देखो दोबारा से मैट्रिसेस का आपसे पूछा है कि भाई आ, ये जो है एक नॉन जीरो मैट्रिक्स है, ठीक है, तो आपसे पूछा आइगन वैल्यूज़ बता दो, है ना, which of the following statement कौन सी ट्रू होगी भाई, तो A one one A two two minus A one two A two one is equal to क्या होगा, जीरो होगा। फिर आपको एक और दे रखा है, आपसे पूछा ए की पावर एट की वैल्यू क्या होगी, तो वन ट्वेंटी एट बी होगी इसकी, ठीक है। नेक्स्ट आपको बोल रखा है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है भाई, ठीक है, तो ये वाली नहीं होती, adjoint of A B is equal to adjoint of A into adjoint of B नहीं होता, adjoint of B into adjoint of A होता है, है ना। ये काम किसने करा है भैया, ये काम बताया है डी मॉर्गन लॉ के हिसाब से, उसके हिसाब से ये पूरा का पूरा चलता है मैट्रिसेस में भी। तो adjoint of B into adjoint of A होता है ये, ठीक है। नेक्स्ट आपको दे रखा है सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन, ये दे रखी है आपको, आपसे बोला है कंसिस्टेंट है तो के की वैल्यू बता दो, तो के की वैल्यू होगी minus one comma five upon three. Consistent की कंडीशन लगा दोगे आप इसको, सीधा सीधा इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको देख रखा है ये कि ये भी लिस्ट लीनियर इक्वेशन क्या है, कंसिस्टेंट है तीनों के तीनों सेट, तो बताओ कि ए की वैल्यू, लैम्डा की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, डिटर्मिनेंट जीरो कर लेना आप इसका, तो माइनस टू इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं, आपको बोल रखा है two vertices of a triangle are zero comma five and six comma three, centroid दे रखा है इसका, तो थर्ड वर्टेक्स क्या होगा, सेंट्रॉइड का फॉर्मूला लगाना, x one plus x two plus x three है ना, अपॉन थ्री होता है, इक्वल टू वन ले लेना, और यहाँ से जैसे ही पहला मिलेगा, पहला माइनस थ्री मिल जाएगा, दूसरा क्या मिल जाएगा, दूसरा माइनस का फोर्टीन मिल जाएगा, ऐसे y one plus y two plus y three करके, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट आपको बोल रखा है अगर ये जो है ये मिड पॉइंट है एक ट्राइंगल की साइड के, तो बताओ इन सेंटर क्या होगा। इन सेंटर के कोऑर्डिनेट होंगे वन कॉमा टू, इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर आपको बोल रखा है the equation of the locus of a point which move such that the difference of the distance from the points three comma zero and minus three comma zero is four units, then which of the following is correct, ठीक है। तो इसकी इक्वेशन आपसे पूछी गई है कौन सी होगी, तो ये एक तरह का हाइपरबोला है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको आपसे बोल दिया गया है कि तीनों पॉइंट कोलिनियर है, तो के की वैल्यू बता दो, एरिया ऑफ ट्राइंगल जीरो करके इसका आंसर माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको बोल रखा है the equation of straight line that is equidistance from the equidistant from the line, ये कौन सी स्ट्रेट लाइन होगी, तो ये होगा x is equal to two. Reflection की प्रॉपर्टी से आप इसको कर सकते हो, ठीक है, अगर आपको पता है तो। नेक्स्ट आपको दे रखा है the equation of straight line that passes through the point three comma four and has intercept on the axis equal to the magnitude in opposite sign is, तो ये होता है x minus y is equal to minus one. Next आपको दे रखा है the distance between the parallel lines, parallel line के बीच की distance c one minus c two याद है, अपॉन अंडर रूट में a square plus b square है ना, इसका फॉर्मूला लगाना सीधा सीधा, इसका आंसर आ जाएगा भैया c one minus c two, two minus three करना, अंडर रूट में a square plus b square करना, ठीक है, two minus minus three, two minus minus three हो जाएगा, अंडर रूट में a square plus b square, a की जगह पे पाँच का स्क्वायर, ठीक है, बी की जगह पे बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, तो ये हो गया भैया तेरह, ऊपर हो गया पाँच, तो पाँच अपॉन तेरह इसका क्या हो गया करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको बोल रखा है the equation of straight line passing through the point of intersection of the lines and parallel to the line, ठीक है, दोनों के डी आर से इक्वल कर लेना, ठीक है, इन दोनों से यहाँ से एक डी आर से निकालना, यहाँ से एक डी आर निकालना, a two b two c two और a one b one c two c one, इसका रेशियो इक्वल कर लेना, a one upon a two equal to b one upon b two equal to c one upon c two, ठीक है, इक्वल टू लैम्डा कर लेना, तो भी निकल जाएगा इसका आंसर। तो इसका ऑप्शन नंबर जो आएगा वो आएगा आपका डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। डी आर इक्वल होते हैं, याद रखिएगा आप, ठीक है। नेक्स्ट आपको दे रखा the orthocentre of the triangle A B C whose angular points are one two two three and four three is of the form, तो ये ऑर्थो सेंटर की वैल्यू हो जाएगी वन कॉमा सिक्स, ठीक है। आपको बोल रखा है when m is a variable then the equation of family of lines lines making a constant intercept c on the y axis is, तो ये होती है y is equal to m x plus minus c होती है। लास्ट वाले जो क्वेश्चन बचे हैं सीधा सीधा आंसर बता रहा हूँ, देख लीजिए आप, ठीक है, टाइम ज़्यादा लग जाएगा। तो ये पूरी की पूरी वैल्यूज़ आपसे पूछ लिए कि क्या होगी, टेन थ्री थीटा होगा इसका आंसर। ट्रिग्नोमेट्री है, ठीक है। वन रेडियन की वैल्यू क्या होती है, सत्तावन डिग्री सत्रह मिनट पैंतालीस सेकंड। वैसे थोड़ा सा गलत दे रखा है, सत्तावन डिग्री सत्रह मिनट और बाईस सेकंड के आसपास होता है ये। पैंतालीस सेकंड बोल दिया कोई बात नहीं, लेकिन आसपास की वैल्यू है तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर ले लेंगे। आपसे पूछा है कि इसकी थीटा की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक लाई करेगी, तो जब भी इवन पावर होती है साइन और कॉस में तो याद रखना इसकी मैक्सिमम वैल्यू वन होगी। साइन की पावर एम थीटा दे रखी है, है ना, साइन की पावर एम थीटा दे रखी है प्लस कॉस की पावर एन थीटा दे रखी है, दोनों ही इवन है, ठीक है, ये एम भी और ये एन भी, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू वन होगी। मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए थीटा की जगह पे पाई बाय फोर यानी फोर्टी फाइव डिग्री रख देना, आपका आंसर आ जाएगा। बाकी बचा हुआ ये है भाई, ये पूरा का पूरा आप देख लीजिए, ठीक है, टाइम ज़्यादा हो जाएगा और वीडियो वैसे ही लंबी हो चुकी है। तो ये पूरा का पूरा कैसा क्वेश्चन पेपर आ रखा है, हाइट एंड डिस्टेंस से आ रखा है, क्या क्या आ रखा है, आप इसका पूरा का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। जहाँ पे डाउट है, है ना, हम इसका solution देंगे, फिक्र ना करिए। जहाँ पे डाउट है आप हमारे को लिख सकते हो कमेंट में, और इसके solution चाहिए तो solution भी हम आपको दे देंगे। कैलकुलस का पोर्शन ये रहा पूरा का पूरा। तो ये टोटल ना देखो, मैं अभी एट्टी फाइव पेज नंबर पे हूँ, एक सौ अट्ठारह पेज की ये पूरी की पूरी क्या है पीडीएफ है। तो एक सौ अट्ठारह पढ़ते पढ़ते ना आ, हालत ख़राब हो जाएगी आपकी भी मेरी भी, है ना। तो ये पूरा का पूरा है, आप इसको चाहो तो पीडीएफ को हमारे ग्रुप से डाउनलोड कर लेना, टेलीग्राम ग्रुप से, मैं उसमें डाल दूंगा अभी वीडियो के बाद में, ठीक है। तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जैसा कि मैं बताता हूँ हमारे इसमें ही चैनल में ही है, ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। आपको अगर कोई दिक्कत हुई है इसमें तो बता दीजिएगा, मैं आपको पूरा पेपर पहले दिखा देता हूँ ताकि आपको आप पूरा का पूरा इसमें से ना देख पाओ एक बार। मैं तो अब पढ़ नहीं रहा हूँ इसको, ठीक है, मैथमेटिशियन है, आलसी हैं थोड़े से, सही है। चलिए, तो इसका पूरा का पूरा आप पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हो, मैं आपको पूरा का पूरा दिखा रहा हूँ पहले तो, है ना, ये है, ठीक है। इसके बाद हाँ एक चीज़ रह गई बताने के लिए ना कि इसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आते हैं जो आपके मैथमेटिक्स से हटके भी आते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है वो आपको सबके सब करनी पड़ेगी, इसके बारे में मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो इसमें कुछ क्वेश्चन जो है वो अंडरस्टैंडिंग एंड learning, learning के भी आते हैं, ठीक है, सीडीपी के भी आते हैं, ठीक है। तो वो भी बताऊंगा कि किस तरीके से करने हैं, वो पोर्शन अलग है। तो ये एक सौ अट्ठारह पूरे के पूरे हो चुके हैं और ये पूरे क्वेश्चन हैं इसके जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये तो जैसे which of these, which of these is not an assessment method, कौन सा नहीं होता, student watching and ऑडियो विजुअल, ऑडियो विजुअल जो वॉच कर रहे हैं उसको असेसमेंट मेथड हम नहीं बोलते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आई होप आपको ये पूरा का पूरा समझ में आया होगा, क्या पेपर है, पूरा का पूरा देखा होगा आपने, अच्छा लगा होगा आपको, बढ़िया लगा है, कैसा लगा है, सारे के सारे रिव्यूज़ हमारे को बताइए। और इसमें जो भी आपको चाहिए solution मटेरियल, स्टडी मटेरियल, सारे के सारे अभी हम प्रोवाइड करवाने वाले हैं। हमारे चैनल से इसी तरीके से बने रहिए, इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए। आपको आने वाले टाइम पे जो है वो काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो इस चैनल पे हम आपको देंगे और फ्री में देंगे, फिक्र ना करिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।